नैनम छिद्नन्ती सस्त्रानी नैनम दहती पावका यानी ना सस्त्र जिसे काड़ सकते हैं ना अगनी जिसे जला सकती हैं देश के लिए बलिदान देने वाले ऐसे ही होते हैं उन्हें अम्रत्व प्रात्त होता है वो प्रेणा के पुष्प बनकर पीड़ी दर पीड़ी अपनी सुगन्द बिखेड़ते रहें इसलिए आज इतने बर्षवबाद भी अमर शहीद भगत्सी राजगुरु और सुख्देव के बर्द्यान की घाथा देश के बच्चे बच्चे की जुबान पर रहें क्या आप कल्पना कर सकते हैं एक हुकुमत जिसका दुनिया के इतने बड़े हिस्से पर सास हो गई इसके बारे में कहा जाता था जो उनके शासन में सूर्य कभी हस्त नहीं हो गई इतनी ताकतवर हुकुमत एक 23 साल के युवक से भैवीत हो गई थी शहीद भगत्सी परावकरमी होने के साथ साथ जिद्वान भी थे चिंतक थे अपने जीवन की चिंता किये बगए भगत्सी और उनके क्रांती भी सास्यों ऐसे साहसिक कारियों को अंजाम दिया जिनका देश की आजादे में बहुत बड़ा योगदान रहा था शहीद भीर भगत्सी के जीवन का एक और खुबसरत पहलू यह है कि वे टीम बर्ग के महतों को बखुबी समझते थे लाला लाजपात राय के बति उनका समर्पन हो या फिर चंद्रशेकर राजा सुक्वे राजगुरू समेथ कई क्रांती कारियों के साथ उनका जुड़ा उनके लिए कभी व्यक्तिगत गवरों महतों को नहीं रहा है वे जब तक जीए सिर्फ एक मिशन के लिए जीए और उसी के लिए उन्होंने अपना बलिदान दे दिया वह मिशन था भारत को अन्याय और अंग्रेजी सासन से मुक्ति दिलाना हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों से प्रेणा ले उनके आदर्सों पर चलते हुए उनके सपनों का भारत बनाए यही उनके प्रती हमारी स्रत्थान्जली पूति है शहीदों के समारत उनके नाम पर स्थानों और स्वस्थानों के नाम हमें कर्तव्य के लिए प्रेणा देखे शहीद बगत्थी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्षाव में हम जिस तरह स्वतंत्रवा सेनानियों से जुड़े विशेत अवसरों पर सेलिबिरेट कर रहे हैं उसी तरह 28 सिक्टमबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवर्ष्य कर रहे हैं मैं समस्त्र देश्वास्यों के साथ साहस और विर्ता की प्रतिमूर्थी शहीद वील भगत्री को नमन करता हूँ